आम्रपाली ने जता दिया है कि अब वो पूरी तरह से खेसारी के सपोर्ट में है। जी हाँ, हम आपको आज एक ऐसी खबर देने वाले हैं जिसके बाद आपको लगेगा कि आम्रपाली और पवन सिंह के बीच ऐसा कुछ ज़रूर हुआ है जो इनको ये सालों की दुश्मनी अब उस फ्रेम में नहीं रही है जिस फ्रेम में होनी चाहिए। वैसे अब आप ये सोचेंगे कि आम्रपाली ने तो कहीं पवन के खिलाफ कोई बयान नहीं दिया। भाई अब बयान देने की ज़रूरत नहीं होती है। आजकल सोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म बन चुका है जहां पर आप अपनी अभिव्यक्ति, विरोध कुछ भी बड़ी बखूबी से जता सकते हैं। यहां आपको बोलने की ज़रूरत नहीं होती है, अपने एक पोस्ट से ही आप जता देते हैं कि आप किसके सपोर्ट में हो। आपने तो देखा ही होगा कि पिछले महीने खेसारी लाल यादव की मकर संक्रांति के मौके पर एक फिल्म रिलीज हुई। फिल्म का नाम था दुल्हन वही जो पिया मन भाए। ये लगातार चौथे हफ्ते बहुत ही अच्छा बिजनेस कर रही है और इसी को कॉन्ग्रेचुलेट करते हुए भाई आम्रपाली ने इस फिल्म के लिए बहुत कुछ अच्छा लिखा और उन्होंने ये भी कहा कि ये देख के बहुत अच्छा लगता है कि कोई फिल्म इस तरह से भोजपुरी सिनेमा में बिजनेस कर रही है। लेकिन वहीं पर पवन सिंह की फिल्म पवन पुत्र भी रिलीज़ हुई, लेकिन ना आम्रपाली ने इसकी बधाई दी लोगों को और ना ही इसके सपोर्ट में कुछ कहा। वैसे आम्रपाली भोजपुरी की एक ऐसी एक्ट्रेस है जो सभी के गानों को, सभी के फिल्मों को बखूबी सपोर्ट करती हैं और भोजपुरी से रिलेटेड वो कोई भी मुद्दे पर बात करने से हिचकिचाती नहीं। लेकिन इस बार आम्रपाली ने ये जता दिया है कि भाई हमारी राहें पवन सिंह से अलग है। लेकिन इस बार आम्रपाली ने ये जता दिया है कि हमारी राहें पवन सिंह से अलग है। वैसे ये जो पोस्ट आप देख रहे हैं हमारे स्क्रीन पर चल रहा है, ये आम्रपाली द्वारा ही किया गया पोस्ट है, दुल्हन वही जो पिया मन भाए के सपोर्ट में। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार gossip के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।